हैलो गाइस एक बार फिर से सौगत है आप लोग के अपने चैनल इन इस लाइव में जैसा कि आप लोग जानते हैं कल वर्ड कप 2023 का सतरवा मैच इंडिया वर्सेस बांगलादेश के बीच खेला गया इस मैच में इंडिया ने बांगलादेश को साथ विकेटों से हरा दिया आ बांगलादेश पहले बैटिंग करते हुए 50 ओवर में आडि विकेट खोने के बाद 256 रन बनाया बांगलादेश के तरफ से ओपनिंग बैटिंग करने आए तंजीद हसन और लिटंडास तंजीद हसन और लिटंडास ने एक अच्छा सुरूआत किया तंजीद हसन ने 43 बॉ बांगलादेश के अच्छे बैटिंग के कारण बांगलादेश ने 50 ओवर में आड़ विकेट खोने के बाद 256 रन इसकोर बोड पर ठोक दिया इंडिया के तरफ से बालिंग करते हुए मोहमद सिराज जस्पृत बुम्रा और रविंद्र जडेजा ने अपने 10 ओवर के इस पेल में दो-दो विकेट लिया वही कुलदीप यादव अपने 10 ओवर के इस पेल में एक विकेट और सरदुल ठाकूर अपने 9 ओवर के स्पेल में एक विकेट हाशिल किया भारत को यह मैच जीतने के लिए 50 ओवर में 257 रन मनाना था उनके बैट्समें बैटिंग करने जिनमें ओपनिंग तौन पर रोहित सर्मा और सुबमन गिल आयेули रोहित सर्मा और सुबमन गिल ने एक अच्छा शुरुत किया हुब ने 20 foul में 60 और 55 बॉल में तिरपन रन बनाए हैर ने 25 बॉल में 19 और लोके सराहूल ने 34 बॉल में 34 बनाए कोहिली ने इस मैच को धोनीय टैल में फिनिस किया कोहिली ने 41 ओवर के तीसरे बॉल पर एक शांदार शिक्स लगाया और टीम के स्कोर 255 रन से उठकर 261 तक पहुच गया कोहिली के इस भारत ने मैंचख को जीता और कोहिली ने अपना सतक पूरा किया कोहिली ने इस मैंच में 97 बॉल में 130 बनाया और भारत ने इस मैंच को साथ विकेटों से जीत लिया गाईज आप लोग कॉमेंट करके बता है कि आप लोगों को कोहिली का पारी कैसा लगा इस मैच में गाईज आप लोगों को ये वीडियो बढ़िया लगाओगा अगर वीडियो बढ़िया लगाओगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देए तैंक्स पूर वाचिंग प्रेट्स जाहिंद जाएब